फिर प्री फैब्रिकेटेड आर्टिस्टिक स्टोन, केवल ये वुडन पैनलिंग लगाने से खुश नहीं हुए, आर्टिस्टिक स्टोन्स जो हम लोग सुनते थे कि महलों में वो रत्न अलंकार जड़ित होते थे, उस प्रकार से आर्टिस्टिक स्टोन वर्क किया गया, जिसमें अट्ठावन लाख अट्ठावन हजार पांच सौ पचपन रुपए, fifty eight lakh fifty eight thousand five fifty five rupees ये स्टोन्स, प्री फैब्रिकेटेड स्टोन्स लगाने में खर्च हुआ है। तो आप सोच के देखिए, पांच छह करोड़ की दीवारें Arvind Kejriwal जी ने बनाई है। और तो और decorative pillars, railings, metal decorative pieces में लाखों खर्च किए गए। बंधुगण, कुल मिलाकर के ये सब 45 करोड़, 45 करोड़ रुपए का खर्च करके किया गया। मगर अभी इस कहानी का सबसे दर्दनाक मोड़ जो मैं आपके सामने रखने वाला हूं, the most pathetic issue as far as the renovation of this whole Mahal of Arvind Kejriwal ji is concerned, कि ये उस समय रिनोवेट हो रहा था जब कोरोना की महामारी से पूरे दिल्ली में हाहाकार मचा हुआ था। मैं डेट के साथ आपको पूरा पीस रखूंगा, आपके सामने पूरे आंकड़े रखूंगा। आज समझ में आ रहा है कि Arvind Kejriwal जी जिस समय दिल्ली में ऑक्सीजन सप्लाई केंद्र तो कर रही थी, टैंकर तो आ रहे थे, मगर टैंकर अस्पतालों तक पहुंच नहीं पा रहे थे। क्यों लोगों को, आम आदमी अपने घर बेच रहा था इलाज के लिए, क्योंकि Arvind Kejriwal जी अस्पताल में बेड नहीं दे पा रहे थे। उस समय Arvind Kejriwal जी अपने महल के रिनोवेशन में व्यस्त थे। 1 सितंबर 2020 जब कोविड का पहला चरण, पहला वेव चल रहा था, तब रिनोवेशन के लिए 7 करोड़ इक्यानवे लाख रुपए सैंक्शन किए गए।